इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है एक जो सर्दियों का बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है cockscomb, जो देसी वाला होता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। उसको कब लगाना चाहिए और किस तरह के उसमें फूल खिलते हैं और उसकी केयर किस तरह करनी चाहिए, वही इस वीडियो में बताऊंगी आपको। तो फ्रेंड्स, ये है देसी वाला जो cockscomb का प्लांट होता है। आज हम इसके बारे में ही बात करेंगे कि अगर आपने इसको लगाना है तो कब इसका लगाने का सीज़न होता है। और जैसे ही देखिए अभी सर्दियाँ आने वाली हैं तो उसमें ये देखिए मेरे प्लांट पे जो है फूल भी आने लग गए हैं और इसके फूल देखिए किस तरह के होते हैं। तो इसको अभी बात करते हैं, इसको इस प्लांट को हम कब लगाएं। तो इसका जो लगाने का सीज़न है, आप अगर आपके पास सीड हैं तो इसको जो है आप मई या जून में इसकी सीडलिंग कर सकते हैं। और अगर आपने एक बार लगाया होगा तो इसकी जो सीड है वो खुद ही, ये देखिए ये इसके सीड होते हैं, यहाँ छोटे-छोटे इस पर सीड लगते हैं ब्लैक कलर के। और ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको इस तरह के इसके काले-काले छोटे, बिल्कुल छोटे-छोटे सीड होते हैं। तो इस तरह के सीड से आप इस प्लांट को मई या जून में ग्रो कर सकते हैं। और जैसे ही अभी देखिए अक्टूबर महीना स्टार्ट हुआ है तो इसमें ये देखिए मेरा प्लांट में अभी कितने अच्छे तरीके से इसमें फूल भी आने लग गए हैं। तो यही इसका जो फूल है ये काफ़ी दिनों तक इसी इस प्लांट पे बना रहता है और बिल्कुल इसका जो जैसे वेलवेट का कपड़ा होता है उस तरह का इसका फूल देखने को लगता है और उसका फील भी टच करो तो इसी तरह का ही होता है। तो इसको लगाने का समय इसको जो है मई जून में इसकी आप सीडलिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए जब देसी वाला जो cockscomb है, जब इस पर फूल नहीं आ रहे होते हैं, जब प्लांट छोटा होता है, जैसे एक दो महीने का होता है, तो इस तरह के लगता है जैसे कोलियस का प्लांट होता है। इसके जो लीव्स होते हैं बिल्कुल कलरफुल होते हैं, मैरून सा कलर उनमें आता है। और जब थोड़ा सा बड़ा हो जाए प्लांट तो उसमें जो है न्यू न्यू जो उसकी ब्रांचेज़ हैं वो निकलने लगती हैं और ऐसे बिल्कुल ट्री की शेप ये ले लेता है प्लांट। तो अभी बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर आप इसको लगा रहे हैं तो किस तरह की मिट्टी में लगाएं। तो ये प्लांट जो ऐसा है कि इसको आप किसी भी तरह की मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं, मगर जब आप गमले में लगा रहे हैं तो आप इसको वेल ड्रेन मिट्टी में ही लगाएं। और इसमें जो है ये सीजनल फ्लावर भी होते हैं और साल भर भी चल जाते हैं, मगर जब भी आप इसको लगा रहे हैं तो आप इसको वेल ड्रेन मिट्टी में ही लगाएं जब गमले में लगा रहे हैं। और गमला इसके लिए थोड़ा सा दस या बारह इंच का ही लें और साथ में जो है उसमें अच्छी जो है कंपोस्ट मिला लें, और तब भी इसमें जो है अच्छी ग्रोथ भी होगी और अच्छी तरीके से इसमें फ्लावरिंग भी होगी। तो ये देखिए जब थोड़ा छोटा होता प्लांट तो इस तरह का होता है। ये वाला प्लांट मेरा जो है ज़मीन में लगा हुआ है।
तो फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं कि cockscomb के प्लांट को कितनी धूप चाहिए। तो ये जो धूप का ही प्लांट है, जहाँ अच्छी धूप आती होगी आपके घर में चार पाँच घंटे की, वहाँ आप इसको रख सकते हैं। गमले में लगाया है तो तो अगर ज़मीन में लगाया है तो फिर फिर तो हम इधर उधर नहीं कर सकते हैं। अगर गमले में आपने लगाया है तो आप इसको ऐसी जगह रखें जहाँ इसको चार पाँच घंटे की धूप मिले। ज़्यादा तो नहीं इसको चाहिए होती है, चार पाँच घंटे की अच्छी धूप इसको मिले तो फिर ये अच्छी ग्रोथ भी करता है और अच्छे तरीके से इसमें जो है फ्लावरिंग भी होती है। और ये देखिए मेरा जो प्लांट है इसमें काफ़ी जो है ब्रांचेस निकली हुई हैं और एक बिल्कुल ट्री की शेप ये प्लांट ले लेता है। और इसमें जो है फिर छोटे छोटे जो फूल खिलते हैं, एक बड़ा सा फूल जो जो टिप पे खिलता है और छोटे छोटे फूल हैं जो साइडों पे खिलते हैं और बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट। तो अभी बात करते हैं पानी की, तो पानी इस प्लांट को जो है डेली ही चाहिए, नहीं तो ये सूख जाता है। तो डेली आप इसको वाटरिंग कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो जो रूट्स होती हैं इसकी बहुत ज़्यादा फैलती हैं गमले में, तो इसको डेली पानी दें आप। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके फर्टिलाइज़र की कि इस प्लांट को कितनी फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट रहती है। तो जब भी आप इसको गमले में लगाएँ तभी इसको इसकी मिट्टी में जो है अच्छे से फर्टिलाइज़र या कंपोस्ट कंपोस्ट जो होती है, काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट, तो अच्छे से मिला लीजिए, तो बाद में इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। अगर देना ही चाहते हैं आप तो एक महीने में एक बार जो है एक मुट्ठी बर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट इसके गमले में मिला सकते हैं। तो ये देखिए मेरा जो प्लांट है इस तरह के गमले में लगा हुआ है। तो ये देखिए किस कितनी ही इसकी ब्रांचेस निकली हुई हैं। तो इस तरह का ये प्लांट होता है। अभी बात करते हैं इसकी पेस्ट अटैक की, तो इसमें जो है पेस्ट अटैक की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, जो मैंने इस साल देखी है अपने प्लांट में। और जो इसके लीव्स होते हैं और जब फूल भी निकलने लगते हैं तो पेस्ट की बहुत ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम आती है। तो कोई भी आप जो स्प्रे होती है, चाहे मार्केट से ले लें, चाहे घर का बना हुआ जो पेस्ट वाला होता है वो का स्प्रे इसमें कर सकते हैं। तो मैंने तो जो मार्केट में पेस्टिसाइड मिलता है उसी से मैंने स्प्रे किया था, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है पेस्ट अटैक की। तो उससे अगर नहीं बचाओगे तो प्लांट जो है आहिस्ता आहिस्ता वो पेस्ट जो है इसको ख़त्म कर देते हैं। तो इस तरह से अगर आप अपने प्लांट की केयर करेंगे तो जो इस तरह के जो फ्लावरिंग है आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत लगता है ये cockscomb का प्लांट देसी वाला। तो ये देखिए इस इसमें ये देखिए बीज भी बनते हैं और इसी में से जो है आपके न्यू न्यू प्लांट भी बन जाते हैं। और इस तरीके से ही आप केयर कीजिए अपने प्लांट की। तो इसके जो फूल हैं इस प्लांट के, तो दो तीन महीने और मैं कहूँ कि जब तक ये प्लांट सूख नहीं जाता तब तक इस पर बने रहते हैं, जब तक कि हम इनको काटे नहीं। तो ये फूल जो इसी तरीके से जो प्लांट में बने रहते हैं और इन्हीं फूलों में जो है इनके सीड भी बनते हैं और सीड कलेक्ट करके आप अगले सीज़न के लिए इसके प्लांट बना सकते हैं। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।